नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? कैसी तैयारी चल रही है आपकी? स्वास्थ्य कैसा है? REET को लेकर इस वीडियो में हम कुछ चर्चाएँ करेंगे और मेरा प्रयास रहेगा कि आपको थोड़ा जोश और दिलाएँ ताकि आप तैयारी करो REET की जमकर। तो दोस्तों, REET एग्ज़ाम कब होगी, पहला तो ये सवाल है, ठीक है। तो बोर्ड एग्ज़ाम तो कैंसिल हो गए, मगर REET एग्ज़ाम जो है वो आपको ऐसे सीधे बोर्ड की तरह पास करने वाले नहीं है, क्योंकि यह कंपटीशन एग्ज़ाम है। तो जैसे अगर हम वर्तमान से बात करें कि मान लीजिए अगर 15 जून से फॉर्म खुल जाते हैं, रीओपन हो जाते हैं, ठीक है, तो 15 दिन फॉर्म चले, रीओपन हुए, 15 दिन फॉर्म चले, लास्ट डेट 30 जून। अनुमान लगा रहे हैं हम एक कि अगर ऐसा होता है, मिनिमम अगर शुरुआत हो जाती है मान लो, तो 1 जुलाई से फिर जो ये नए वाले कहेंगे कि हमें 45 दिन का टाइम दो, पैंतालीस पैंतालीस दिन का इनको टाइम दे दिया, तो आ गई जुलाई और 15 अगस्त, ठीक है। अब 15 अगस्त से एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है। तो मेरा जहाँ तक अनुमान है, आपसे कहना है या आप लोगों के मन में भी चल रहा होगा एक मोटा अनुमान कि अगस्त सितंबर, तो आप जो है 15 अगस्त के। हेलो, क्या आप REET, पटवारी या सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हैं? तो प्ले स्टोर से डाउनलोड करें Yes Guru ऐप, जहां पर आपको मिलेंगे वीडियो, मॉक टेस्ट, PDF और 5000 से अधिक महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह है।
Can I download and print REET 50 plus test papers?
Yes, you can download and print very easily.
Thank you sir, ताकि हम प्रिंट निकलवा सकें और बार बार रिवीजन कर सकें।
के बाद कभी भी एग्ज़ाम मान के चले। इस हिसाब से आपके पास में अब दो महीने जो है वो बच रहे हैं। वो मैं ये कहूँगा तैयारी के लिए नहीं बल्कि रिवीजन के लिए, क्योंकि तैयारी तो आपने 25 अप्रैल के हिसाब से पहले ही कर ली होगी, फिर 20 जून का वो चल रहा था तब तक कर ली होगी, अब लॉकडाउन में भी कुछ तैयारी की होगी आपने, या कम हुई है तो अभी भी आप धार दे सकते हैं। मगर अब एग्ज़ाम थोड़ा और टफ होने वाला है, क्योंकि वैधता जो है वो सेंटर ने तो बढ़ा दी, आपको पता है सी टेट की आजीवन कर दी, तो राजस्थान में भी मांग होगी और करनी भी पड़ेगी। तो वैधता अगर आजीवन हो जाती है, हालांकि इधर पद भी बढ़ रहे हैं इकतीस हज़ार के, सुनने में आ रहा ना, आपने भी सुना होगा कि चौंतीस हज़ार कुछ पैंतीस हज़ार कुछ बढ़ेंगे, चार या पाँच हज़ार पद बढ़ सकते हैं। तो अपन इकतीस नए मान के चौंतीस हज़ार मान लो, ठीक है। मगर अब कठिनाई का स्तर बढ़ने वाला है, क्योंकि जैसा कि न्यूज़पेपर में पढ़ा, 16 लाख आवेदन जो है वो तो आ चुके हैं और अनुमान है कि एक डेढ़ लाख ई डब्ल्यू एस से जो 40 साल आयु सीमा बढ़ाई है, नए आवेदन होंगे। कुछ लोग पहले भूल गए हो, कुछ के अब होश आया हो, कुछ इस लॉकडाउन से और मान लो किसी के विचार चेंज हुए हो, तो एक से डेढ़ लाख फॉर्म और भरे जाने हैं। ठीक है, तो अब क्या होगा, कुल मिलाकर 4 लाख के आसपास ऐसे लोग हैं जो 2011 उसके बाद में जो REET हुई 15-17, उनमें भी पात्र थे मगर सर्विस नहीं लगे। अब उनकी वैलिडिटी पहले समाप्त हो गई थी, अब उनकी बढ़ जाएगी तो वो भी इसमें शामिल हो जाएंगे। तो करीब 21 लाख के आसपास कैंडिडेट जो है वो परीक्षा में शामिल होने वाले हैं। कौन सी? जो फाइनल REET के बाद में जो एग्ज़ाम होगा, भर्ती के लिए जो रिक्रूटमेंट आएगी उसमें, तो उसमें 21 लाख के आसपास, 20 से 21 लाख लोग जो है वो चौंतीस हज़ार पद के लिए लड़ेंगे। तो इस हिसाब से जो सफलता का प्रतिशत है वो लगभग एक से डेढ़ प्रतिशत रहने वाला है। यानी कि 21 लाख में से केवल चौंतीस हज़ार सर्विस लगेंगे और 20 लाख के आसपास वैसे के वैसे ही जो है उनको पुनः कोई और प्रयास करना होगा। अब ये सुनते हैं तो एक बार घबराहट पैदा होती है ना कि क्या पता आप कहाँ उसमें स्टैंड करेंगे, नंबर आएगी कि नहीं आएगा। मगर ऐसा नहीं सोचना आपको। ये नहीं है कि सीटें खाली रहेगी, आप तैयारी नहीं करोगे तो चौंतीस हज़ार खाली रह जाएगी, ऐसा नहीं है। तैयारी करने वाले कर रहे हैं, ईश्वर पे भरोसा रखें, अपने तैयारी पे भरोसा रखें और मेहनत करते जाएं। जो लगातार मेहनत करते हैं, गलतियां नहीं करते, पुरानी गलतियों से सीखते हैं, एक प्लानिंग बना के तैयारी करते हैं, रिवीजन करते हैं, तो वो सक्सेस होते भी हैं। आप में से ही सक्सेस होंगे, पहले भी होते आए हैं लोग। जिस जिस तरीके से भीड़ तो हर जगह है, हर जगह कंपटीशन है, हर चीज़ में कंपटीशन है, तो आपको घबराना नहीं है, अपनी तैयारी को और परिष्कृत, परिष्कृत करना है, उसको सुधार करना है। तैयारी कैसे करें, अब ये बात है। तो तैयारी जो है आप अभी करते आ रहे हैं तो उसको रिवीजन करते जाएं। आप अपना मूल्यांकन करें कि कहाँ आपकी कमी रह रही है, कौन सा पार्ट आपका वीक है, भाषा वाला है, मनोविज्ञान वाला है या सब्जेक्ट वाला है, उस पर थोड़ा फोकस करें। जो स्ट्रॉन्ग है उनको भी पूरी तरह से छोड़े नहीं, उनमें भी कुछ न कुछ नया मैटर या कोई ऑब्जेक्टिव, वो चीज़ें देखें। जैसा कि हम बार-बार कहते आए हैं, बोर्ड से संबंधित जो पुस्तकें हैं उनको देखें। तो दोस्तों, REET की तैयारी जो है वो पूरी आशावादिता के साथ में और सिस्टमेटिक तरीके से रिवीजन करते हुए और बिना किसी डर के, क्योंकि देखो एक चिंता और डर है ना, वो तैयारी को रोकते हैं। तो मन लगा के अपने तैयारी करते जाएं। एग्ज़ाम को आप ये मान के चलें कि सितंबर में ही होगी। अगर आपने आगे का माना तो नुकसान है, अगस्त और सितंबर का ही मान के चलें, तभी आप अपने तैयारी को अच्छे से कर पाएंगे। अब हम बात करते हैं सौ के सब्सक्राइबर की।
तो दोस्तों, अपना जो परिवार है यूट्यूब का, जो कि पिछले दो ढाई साल से हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और अपना परिवार एक लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं। इस चैनल पर फर्स्ट ग्रेड की तैयारी वाले, REET की तैयारी वाले, पटवार, पुलिस, सेकंड ग्रेड, इन सब की तैयारी वालों के साथ स्कूल स्टूडेंट्स जो मेरे भी स्टूडेंट रहे हैं, वो अपने फ्रेंड्स, कई जो है विद्यार्थी मित्र इसमें जुड़े हुए हैं। तो ये एक लाख पहुंचाने में आप सभी का योगदान है। तो आपसे मेरा आग्रह रहेगा कि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेवें और आप प्रत्येक विद्यार्थी या फ्रेंड एक सब्सक्राइबर को और जोड़ें तो अपना जल्द ही परिवार जो मैं चाहता हूं कि पाँच सात दिन में ही एक लाख हो जाए। ये होते ही हम कुछ ना कुछ नया ऑफ़र REET के स्टूडेंट के लिए कुछ ना कुछ नया हम लाएंगे। हमारी तरफ से भी कोशिश रहती है कि आपकी तैयारी को आसान बनाया जाए, उसमें कुछ मदद की जाए। इसके लिए हम प्रयास करते भी आ रहे हैं। आप लोगों ने देखा होगा Yes Guru एप के ऊपर हम लोगों ने REET के विद्यार्थियों के लिए टेस्ट सीरीज चलाई, उन टेस्ट पेपर को डाउनलोड की सुविधा दी ताकि वो जो अलादीन का चिराग नाम से कोर्स लगाया उसको प्रिंट करवा सकें, उनको रिवीजन कर सकें, ये सब है। साथ ही अब हमने NCERT को भी शामिल किया, कक्षा ग्यारह बारह RBSE बोर्ड, मनोविज्ञान, NCERT, उनमें से क्वेश्चन बना के संजय पाल सर और उनकी टीम, अब मैं और हम हम सब की टीम जो है वो इसमें ला रहे हैं। तो जैसे ही सौ के सब्सक्राइब होगा, कुछ ना कुछ नया जो प्रस्ताव, कुछ ऑफर आपके लिए और लाएंगे। अब आप लोगों को क्या लगता है कि REET एग्ज़ाम कब होगी, तो ये आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो साथियों, घबराना नहीं है, डरना नहीं है, अपनी तैयारी जो है वो जारी रखो, मंजिल की ओर बढ़ते रहो, मंजिल ज़रूर मिलेगी। धन्यवाद।